नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे Good Morning India की खबरों की। जम्मू कश्मीर में security forces operation all out के जरिए आतंकियों की कमर तोड़ने की पुरजोर कोशिश कर रही है। आज सुबह भी जम्मू कश्मीर से मुठभेड़ की खबर आई और इसमें तीन आतंकियों के घिरने की जानकारी सामने आई है। बता दें कि जम्मू और कश्मीर के अनंतनाग के कोकरनाग इलाके के वेलू में आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ फिलहाल जारी है। दोनों तरफ से जमकर फायरिंग हो रही है। आतंकी सुरक्षा बलों से घिरे हुए बताए जा रहे हैं। वहीं आईजीपी कश्मीर का कहना है कि लश्कर के तीन आतंकियों को मुठभेड़ में ट्रैप किया गया है। बताया जा रहा है कि सुरक्षा बलों ने जो छिपे हुए आतंकी हैं उन्होंने पहले ही आत्मसमर्पण के लिए कहा था, लेकिन लगातार अपील की जा रही है, उसके बावजूद भी आतंकियों ने सरेंडर करने से इनकार कर दिया, जिसके बाद से मुठभेड़ लगातार की जा रही है। सुरक्षा बलों के मुताबिक पहले आतंकियों ने ग्रेनेड फेंका और फायरिंग की, उसी के जवाब में सुरक्षा बलों द्वारा भी कार्रवाई की गई। आतंकियों में से एक के विदेशी होने की संभावना जताई जा रही है। फिलहाल मुठभेड़ भी जारी है। गौरतलब है कि इससे पहले गुरुवार को जम्मू कश्मीर के शोपियां जिले में सुरक्षा बलों आतंकियों के बीच मुठभेड़ में तीन आतंकवादी मारे गए थे। कश्मीर पुलिस ने ट्वीट में कहा था कि आतंकियों ने आत्मसमर्पण करने से इनकार किया था और मुठभेड़ जारी रखी। इस दौरान दोनों तरफ से जमकर गोलीबारी हुई और तीनों आतंकी ढेर हुए। उत्तर प्रदेश के गांव में लगातार कोरोना से लोगों के मरने का सिलसिला बदस्तूर जारी है। आगरा के दो गांवों में पिछले 20 दिन में चौसठ लोगों की जान चली गई है। सभी को पहले बुखार आया, फिर सांस लेने में दिक्कत हुई और फिर मौत हो गई। दो गांव में चौसठ लोगों की मौत के बाद स्वास्थ्य महकमा हरकत में आया और 100 लोगों की कोरोना जांच की गई, जिनमें 27 पॉजिटिव निकले। आगरा से करीब 40 किलोमीटर दूर एतमादपुर का गांव कुरवा है। यहां पिछले 20 दिनों में 14 लोगों की मौत हो चुकी है। गांव वालों के मुताबिक ये मौत खांसी, जुकाम, बुखार और सांस लेने में तकलीफ के चलते हुई। हाल ही में इस गांव में कोरोना की जांच हुई है। करीब 100 सैंपल लिए गए हैं, जिनमें से 27 लोग कोरोना पॉजिटिव हैं। जिन लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है उन्हें कुरगवा के प्राथमिक स्कूल में बने आइसोलेशन सेंटर में रखा गया है। इस आइसोलेशन सेंटर में किसी भी तरीके की सुविधा नहीं है। यही वजह है कि आइसोलेशन सेंटर में एक पैंसठ साल के बुजुर्ग की हालत ज्यादा खराब हो गई। बुजुर्ग को अब अस्पताल में भर्ती किया गया है। कोरोना से ही आगरा का एक और गांव सबसे अधिक प्रभावित है। इस गांव का नाम है बमरौली कटारा। करीब चालीस हजार आबादी वाले इस गांव के प्रधान के मुताबिक अब तक यहां करीब पचास लोगों की मौत हो चुकी है। ग्राम प्रधान का कहना है कि लोगों की तबीयत बिगड़ती है, फिर उन्हें सांस लेने में दिक्कत होती है और थोड़ी ही देर में मौत हो जाती है। लगातार गुहार के बाद स्वास्थ्य विभाग की टीम यहां पहुंची और छियालीस लोगों का कोरोना टेस्ट किया, जिनमें से दो लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। गांव की जनसंख्या काफी होने की वजह से अभी टेस्टिंग नहीं हो पा रही है। खैर, इस गांव के लोग अब भी ला, काफी लापरवाही बरत रहे हैं। मास्क और दो गज की दूरी का पालन नहीं किया जा रहा है।
भारत में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर ने कोहराम मचा रखा है। इस बीच देश भर में वैक्सीनेशन का कार्यक्रम बड़े पैमाने पर तो चल रहा है, वहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन की प्रमुख वैज्ञानिक डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन ने कहा है कि मौजूदा वक्त में हमारा सारा ध्यान वायरस के संक्रमण के प्रसार को रोकने पर हो और इससे होने वाली मौतों पर लगाम कसने में हो। उन्होंने आगे कहा कि वायरस के सभी प्रकार के वेरिएंट पर वैक्सीन कारगर है, घातक बीमारी के खिलाफ ये काफी प्रभावशाली है। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि पूरी तरह से ये इन्फेक्शन को नहीं रोक पाता। शीर्ष वैज्ञानिक ने भारत में बढ़ रहे कोरोना मामलों को लेकर प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि भारतीय डबल म्यूटेंट कोरोना वायरस अधिक संक्रामक है, लेकिन यहाँ वैक्सीन के प्रति प्रतिरोधक नहीं है। उन्होंने कहा कि भारतीय वायरस बेहद तेजी के साथ फैलता है, जिसके चलते संक्रमण के मामलों में बढ़ोतरी हो रही है। उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा है कि वैक्सीन जरूर लगाएं। गौरतलब है कि भारत में दूसरी लहर ने तबाही मचा रखी है। देश भर के अस्पतालों में हालात भयावह बने हुए हैं। मरीजों की संख्या इस कदर बढ़ रही है कि उन्हें बिस्तर तक नहीं नसीब हो पा रहे हैं। कई मरीजों की हालत इतनी खराब है कि उन्हें ऑक्सीजन की जरूरत पड़ रही है, लेकिन इसकी भी कमी हो जाने से लोग अपनी जान गंवा रहे हैं। ऐसे में सुरक्षित रहे, सावधान रहे। News World India लगातार आपसे यही अपील कर रहा है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।